ये शोभा नहीं देती हैं लोगों के लिए। और आरती यादव के घर वालों ने दूसरा रास्ता, अपराध का रास्ता, समाज अपने आप ट्रायल चला के कोर्ट बन कोर्ट बनकर तय कर देगी। अब ये मामला घर परिवार का न रहकर समाज का हो गया है, तो इसका जो है इंसाफ होना चाहिए।
एक प्रेम कहानी पूरे देश में चर्चा का विषय बन जाती है। चर्चा इसलिए ज़्यादा होती है क्योंकि यह सामाजिक मुद्दा भी बन जाता है। आरती यादव व छोटू यादव एक दूसरे से प्रेम किया करते थे। दुर्भाग्य से आरती से ही सबसे ज़्यादा सवाल किए जाते हैं क्योंकि वह लड़की है। इस पूरे प्रकरण पर आज मेरे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं वरिष्ठ अधिवक्ता Sandeep Pahal जी। संदीप जी, ये जो बिहार के अररिया का प्रकरण है, आपके संज्ञान में होगा, इस बारे में आप क्या कहेंगे?
मेरा मानना है कि बहुत ही गंभीर मामला है। जिस तरीके से छोटू यादव का कत्ल किया गया, हत्या की गई, जैसा कि सारे साक्ष्य बता रहे हैं, उस हिसाब से इन लोगों ने छोटू के साथ जो किया है गलत किया है और लड़की के साथ भी बहुत ही गलत कार्य हुआ है। इस सारे मामले को बैठकर सामाजिक रूप से जो है निपटाया जा सकता था, लेकिन आरती यादव के घर वालों ने दूसरा रास्ता, अपराध का रास्ता चुना और उस लड़के की हत्या कर दी, जैसा कि साक्ष्य बता रहे हैं। मेरा मानना है कि इसके अंदर लड़की से सवाल अब किया जाना बिल्कुल ही गलत है, क्योंकि ये विषय दोनों ही परिवार की जानकारी में था।
सवाल भी इस तरह से किया जाना कि जैसे वह आरोपी है और हर तरह से उस पर सवालों की बौछार की जाती है, और कई महिला संगठन भी इस मामले में सामने आए और उन्होंने सवाल उठाए भूमिका पर कि लड़की से जिस तरह से सवाल किए जा रहे हैं और ये किसी लड़की के प्रति इस तरह का व्यवहार अच्छा नहीं होता।
अब लड़की से सवाल करना बिल्कुल ही औचित्यहीन है और ये बिल्कुल ही सामाजिक रूप से गलत बात है। लड़की और लड़के का जो विषय है, जब जानकारी में है सबके, उसके बाद लड़की को प्रश्न करना, उसके ऊपर प्रश्न चिन्ह लगाना, उससे सवाल करना, उसी को एक तरीके से समाज अपने आप ट्रायल चला के कोर्ट बन कोर्ट बनकर तय कर देगी लड़की ने गलत किया, ये बिल्कुल भी किसी भी प्रकार से मानने योग्य नहीं है।
अच्छा, छोटू यादव आरती के घर गया या बुलाया गया, यह एक विषय, अलग विषय है, लेकिन दोनों ही स्थितियों में जो आरती यादव के परिवार ने उस लड़के के साथ किया, क्या वह सही ठहराया जा सकता है?
बिल्कुल भी किसी भी रूप में उसको सही नहीं ठहराया जा सकता कि उसको बुलाना या उसका आना, उसका वहाँ पकड़ा जाना रात को और उसकी जो है यातनाएं देकर हत्या करना, इस इसको किसी भी रूप से ना ही इन्वेस्टिगेशन में, ना ही आपके कानूनी रूप से किसी भी दृष्टिकोण से इसको मान्यता नहीं दी जा सकती है।
प्राथमिकता क्या ये होनी चाहिए कि छोटू यादव आया के बुलाया गया, या प्राथमिकता ये होनी चाहिए छोटू यादव के परिवार को इंसाफ मिलना चाहिए, जिस परिवार का एक जवान बेटा हमेशा हमेशा के लिए चला गया?
अब तो स्पष्ट रूप से एक बात है, जिस केस के अंदर एफआईआर दर्ज होगी उसके अंदर फेयर इन्वेस्टिगेशन हो और एक निर्धारित समय सीमा में इन्वेस्टिगेशन हो और उसके बाद न्यायालय में भी से एक निर्धारित समय सीमा के अंदर इसके जो है डिस्पोजल होना चाहिए, केस का पूरा निस्तारण होना चाहिए। और जिस प्रकार से हत्या हुई है, अब सामाजिक रूप से ये तय करना वो आया था, बुलाया गया था, किसने बुलाया था, ये सब चीज़ों का अब कोई औचित्य नहीं रहा। और इस पे ऊपर जो इन मामलों को मुद्दा बना रहे हैं, मेरा मानना है कि शायद उन्हें कानून की जानकारी नहीं है या वो सामाजिक रूप से इस विषय को जो है कोई दूसरा मोड़ देना चाहते हैं।
संदीप जी, इस पूरे प्रकरण में आरती यादव व छोटू यादव दोनों बालिग थे।
आरती यादव, छोटू यादव दोनों बालिग थे। वो दोनों भागकर भी शादी कर सकते थे, कोर्ट मैरिज कर सकते थे, मंदिर में कर सकते थे, लेकिन कहीं ना कहीं उनके उनके मन में दोनों के ही परिवार के प्रति सम्मान था सम्मान था, इसीलिए उन्होंने ऐसा नहीं किया। लेकिन जिस प्रकार से इन्होंने छोटू यादव की हत्या की आरती यादव के परिवार वालों ने, उससे स्पष्ट ये होता है कि उनके लिए कानून का कोई भय नहीं है। और अगर वो भागकर शादी कर लेते तो जब ये क्या नाम है आपके आरती यादव के घर वाले किस प्रकार समाज को ये बताते कि अब मामला सही रहा है या गलत रहा।
सबसे ज़्यादा सवाल उस लड़की से होते हैं और यह इस बात को लेकर महिला संगठनों में भी नाराजगी है।
देखिए, जिस प्रकार इस छोटू यादव आरती यादव की प्रेम कहानी को मोड़ देने का प्रयास किया जा रहा है, वो सामाजिक रूप से भी गलत है, क्योंकि सारी बात, सारी जानकारी सबके परिवार के बीच में थी। और आप क्योंकि लेखक और वरिष्ठ पत्रकार भी हैं, आपने ऐसे बहुत सारे केसेस इन्वेस्टिगेट भी किए होंगे, देखा भी होगा, उन चीज़ों को आप समाज के सामने भी लाए हैं। तो मेरा अपना बिल्कुल स्पष्ट मत है और कानूनी रूप से भी, अब सामाजिक रूप से भी, कि अब ये मामला थाना और न्यायालय के बीच में है, वहीं पर आरती यादव और आपका छोटू यादव का न्याय होगा। मेरा इसके अंदर बिल्कुल स्पष्ट मत है और इसके अंदर कोई भी कानून के बीच में या न्यायिक प्रक्रिया प्रक्रिया के बीच में और आपके इन्वेस्टिगेशन के बीच में जांच प्रक्रिया है पुलिस की, उसके बीच में कोई भी अड़ंगा अड़ाना या तथ्यहीन बातें करना ये शोभा नहीं देती हैं लोगों के लिए। और जिस तरीके से महिला संगठन जो है आरती के पक्ष में आए हैं, उनका बिल्कुल सही मानना है कि आरती के ऊपर सवाल किया जाना ये सामाजिक रूप से बिल्कुल गलत है।
अब आरती यादव पर यह सवाल उठाया जाता है, जाता है कि सामाजिक दृष्टिकोण से यह गलत है, आप कैसा मानते हैं?
आरती यादव ने जो किया है, अब उसके छोटू यादव के घर जाकर रहना और न्याय के लिए लड़ना, ये बिल्कुल उसने जो है अपना जो उसने निर्णय लिया है अपने विवेक से लिया होगा। और मेरा मानना है कि उसने ठीक लिया, क्योंकि अब ये मामला घर परिवार का न रहकर समाज का हो गया है। तो समाज के अंदर कोई भी नई चीज़ का आना या एक नया विषय को जन्म देना, उसके अंदर मेरा अपना मानना है कि बालिग है वो लड़की और जो निर्णय ले रही होगी अपने विवेक से सही ले रही है वो। पटापेक्ष तो देखो, कोई अब समाज तो करेगा नहीं, अब तो जांच एजेंसी और न्यायालय, इन्हीं के ऊपर हमें जो है केंद्रित रहना होगा, इन्हीं का सम्मान करना होगा। बस मेरा कहना यह है कि यह मामला एक समय निर्धारित समय सीमा पर इसका जो है इंसाफ होना चाहिए।